नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का guruji world exam study platform में। राष्ट्र हित में शिक्षा, छात्र हित में शिक्षा। This is dheeraj dwivedi from guruji world. दोस्तों ये वीडियो आज मनोविज्ञान की रहेगी और ये वीडियो आपके नाम मात्र 20 क्वेश्चंस की ये वीडियो, यह केवल 20 क्वेश्चन सिर्फ इसलिए इतने कम क्वेश्चन लिए गए हैं जिसमें यह बताया गया है आपको कि अभी कितना आपको पढ़ना है, कितने अच्छे क्वेश्चन है, मनोविज्ञान में आपने क्या पढ़ा, आपका लेवल क्या है और यहां से कुछ सुधरेगा भी। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, अध्यापक या अध्यापिका बनना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। गुरुजी वर्ल्ड मात्र बात करता है शिक्षक बनाने की। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन संज्ञानात्मक के प्रवर्तक नहीं है? मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं 20 क्वेश्चन हैं, इसमें आधे तो क्वेश्चन आपको आते होंगे, जो आधे नहीं आते हैं ना वो आपको देखना है क्यों नहीं आते हैं। राइट आंसर जाएगा वाइगोत्स्की के साथ। अब बहुत से बच्चे यहां पर वर्दाइमर लगा रहे होंगे, रियलिटी क्या है मैं आपको बता देता हूं। आप यार एक चीज मानो कि जीन पियाजे और वाइगोत्स्की हमेशा एक दूसरे से विपरीत रहे, इनके कभी भी विचार हमेशा मिले नहीं हैं। समझ में आया? वाइगोत्स्की हमेशा ये कहते रहे कि बच्चे का विकास समाज से होता है, जीन पियाजे कहते रहे बच्चे का विकास किससे होता है, हमेशा एज परिवर्तन कॉग्निटिव की बात करते रहे। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा वैसे वैसे क्या होगा, विकास होगा, जीन पियाजे कहते थे। संज्ञानात्मक विकास की बात करें, जितने गेस्टाल्टवादी है वो संज्ञान में आ जाएंगे। याद रखें गेस्टाल्टवाद का जन्म हुआ था 1912 में और वर्दीमर ने किया था। ये सभी किसमें आएंगे, संज्ञानवादी में। लेकिन यहां पर वाइगोत्स्की इज राइट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या जाएगा, फोर्थ के साथ, डी के साथ चला जाएगा। क्लियर हुआ? आज के बाद आप गलत नहीं करेंगे। वाइगोत्स्की एक रशियन मनोवैज्ञानिक थे, जबकि पियाजे आपके थे स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक। क्वेश्चन नंबर टू, नंबर टू में बहुत ही जबरदस्त है कॉन्सेप्ट, आपने क्वेश्चन पढ़ा नहीं होगा लेकिन आप फिर भी लगा दोगे, सही कर दोगे आप, ये वादा है। क्योंकि यार क्वेश्चन की रूट वर्ड आपको पहचानना होता है। जैसे संबंधवाद का सिद्धांत आपको लगाना है, पहले आपको 5 सेकंड मिलते हैं, जवाब दीजिएगा। देखिए अगर बात करें संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया है, उद्दीपन, संबंधवाद का सिद्धांत किसने नहीं दिया है, अगर किसने दिया है ये अगर जानते हो तो, तो आंसर आप लगा दोगे। जैसे अगर बात करें संबंधवाद का सिद्धांत, पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं। उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत, शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, कोई नहीं। यहां से दोस्तों आपके 3 क्वेश्चन बनेंगे। संबंधवाद का सिद्धांत दिया है मिस्टर थॉर्नडाइक ने। थॉर्नडाइक की एक पुस्तक है शिक्षा मनोविज्ञान, एक पुस्तक है इंटेलि-, एनिमल इंटेलिजेंस। तो दो पुस्तकें हैं, शिक्षा और मनोविज्ञान है और दूसरी है एनिमल इंटेलिजेंस है, ठीक है ना। थॉर्नडाइक की बात करें तो संबंधवाद का सिद्धांत, संयोजनवाद का सिद्धांत और यस आर का सिद्धांत कहा जाता है, उद्दीपन और अनुक्रिया का सिद्धांत कहा जाता है। तो आप सिंपल सी बात कहोगे कि प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत को उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत या एस आर का सिद्धांत, यस का मतलब होता है स्टिमुलस और आर का मतलब होता है रेस्पॉन्स। सिंपल सी बात मेरी बात समझने की कोशिश करो। अगर क्वेश्चन में पूछे ये किसने दिया है तो आपके मिस्टर पावलोव ने दिया है, ये किसने दिया है तो मिस्टर स्किनर ने दिया है। मेरी बात समझने की कोशिश करें। ये क्वेश्चन का आंसर स्किनर, ये क्वेश्चन का आंसर पावलोव, ये क्वेश्चन का आंसर मिस्टर थॉर्नडाइक, ये क्वेश्चन का आंसर मिस्टर थॉर्नडाइक। तो ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा, ए के साथ चला जाएगा। बात खत्म। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है? बी एफ स्किनर ने दिया है, डी एफ स्किनर ने दिया है, स्किनर ने दिया है, एंड्रयू स्किनर ने दिया है। बताइए, जवाब दीजिएगा। सक्रिय अनुबंधन का प्रतिपादक कौन है? बी एफ स्किनर है क्या, क्या डी एफ स्किनर है, या स्किनर है, या फिर एंड्रयू स्किनर है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो वही सिंपल सी बात अगर कहें कि स्किनर जाने जाते हैं, लेकिन कौन से स्किनर हैं, वो जाएंगे बी एफ स्किनर के साथ। क्या हो जाएगा? डी एफ स्किनर कभी नहीं होगा, हमारा ऑप्शन नंबर जाएगा ए के साथ, बी एफ स्किनर के साथ चला जाएगा। सक्रिय अनुबंधन का जनक कहा जाता है, जो यहां पर अंतर्दृष्टि के सिद्धांत के लिए जाने जाते हैं क्या? नहीं, बिल्कुल बच्चों ने कहा अंतर्दृष्टि, अंतर्दृष्टि सिद्धांत दिया था मिस्टर कोहलर ने, गेस्टाल्टवादी थे, जो चिंपैंजी पर प्रयोग किया था। हाँ, स्किनर ने चूहे पर प्रयोग किया था, जिनका नाम है, आप सभी जानते हो, क्रिया प्रसूत का नियम। अधिगम, अधिगम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने बहुत जबरदस्त हैं। अधिगम होता क्या है? इंग्लिश क्या होती है अधिगम की? अधिगम होता है लर्निंग। जब हम किसी चीज को सीख लेते हैं, सीखना का मतलब क्या होता है? हमेशा के लिए या भूल जाने के लिए। तो अधिगम वही होता है जब हम स्थायी परिवर्तन अपने अंदर पाते हैं। मतलब क्या है कि अधिगम तुरंत हो जाता है क्या? अधिगम में समय लगता है क्या? अधिगम ज्ञान से पूर्व ही हो जाता है या कोई नहीं? आंसर क्या जाएगा देखिएगा, कोई नहीं तो आंसर होगा नहीं। पहले तो हमें यहां पर आंसर लगाना है तीन में। पूर्व ही हो जाता है यार, अधिगम ज्ञान से पूर्व हो जाता है, मतलब कुछ काम ना करो पूर्व हो जाएगा, नहीं होगा भाई, सिंपल सी बात है, गलत हो जाएगा। अधिगम में समय लगता है और अधिगम तुरंत हो जाता है। तुरंत होगा क्या? हम लोग अंतर्यामी है क्या यार? जब तक हम लोग सीखेंगे नहीं किसी चीज को, साइकिल को मैंने खोल दिया, उसका पार्ट पूरा खोल दिया, अब मेरे को जोड़ना है, साइकिल बनानी है, पार्ट बाय पार्ट मुझे जोड़ना है और हमें साइकिल तैयार करनी है, और मुझे पता ही नहीं है कि कहां पर कौन सा पार्ट लग रहा, तो तुरंत तो होने वाला नहीं। हमें पहले मैकेनिक के पास जाना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। इसलिए जो राइट आंसर जाएगा ना वो बी के साथ जाएगा, समय लगेगा। जब किसी चीज को सीखते हो तो समय लगने वाला है। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फाइव, पावलोव के अनुबंधन प्रयोग में केवल ध्वनि के उपस्थित करने पर होने वाली अनुक्रिया को कहते हैं। पावलोव कहां के मनोवैज्ञानिक थे? पहले तो ये क्वेश्चन बनता है। तो पावलोव दोस्तों आपके थे, भैया सिंपल सी बात है यार, रूस के मनोवैज्ञानिक थे वाइगोत्स्की और पावलोव रशियन मनोवैज्ञानिक थे। पावलोव को 1904 में नोबेल पुरस्कार भी मिला है। एकमात्र ऐसा मनोवैज्ञानिक है जिसको अधिगम के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है 1904 में, कुत्ते पर प्रयोग करने के लिए लार ग्रंथि पर। पावलोव के अनुबंधन प्रयोग में केवल ध्वनि अगर उपस्थित की जाए, घंटी बजाई जाए, तो अनुक्रिया कैसी होती थी? जवाब दीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो वो जाएगा भाई अना अनुबंधित क्रिया के साथ जाएगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर जाएगा भाई जिसमें हम कहते हैं ना यूएन लगा देते थे, है ना। तो सिंपल सी बात याद रखना है, मैंने पूरा सब्जेक्ट में एक एक सिद्धांत पढ़ाया है जिसकी लिंक नीचे मिलेगी। पावलोव के सिद्धांत से आपके एग्जाम में दो क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। जब हम बात करेंगे, हम कहते हैं केवल ध्वनि, तो आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा और भैया राइट आंसर चला जाएगा ए के साथ। क्लियर? हाँ जी, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? वुडवर्थ का है, वॉटसन का है, ब्रूनर का है या फिर पावलोव? सीखना विकास की प्रक्रिया है, एक सीखना उत्तरोत्तर प्रक्रिया होती है। जब हमसे कहे कि सीखना एक उत्तरोत्तर प्रक्रिया है, मेरी बात समझिएगा, ये क्वेश्चन बहुत आता है, तो वहां पर आपका हो जाएगा स्किनर। सीखना एक उत्तरोत्तर प्रक्रिया है तो स्किनर हो जाता है। लेकिन सीखना विकास की प्रक्रिया है तो क्या होगा? तो यहां पर आप बच्चे वुडवर्थ मारेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा? वुडवर्थ के साथ चला जाएगा। भैया बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए के साथ ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट वन की बात करें सेवंथ नंबर, सबलीकरण का सिद्धांत किसने दिया मनोविज्ञान में? सबलीकरण का सिद्धांत मनोविज्ञान का किसका सिद्धांत है? जवाब दीजिएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन। कह रहा है दोस्तों पावलोव, स्किनर, क्लार्क और हल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो किसके साथ चला जाएगा? वो हल के साथ जाएगा। याद कैसे करोगे? याद करने के लिए आपने याद रखना है कि पुनर्वलन, पुनर्वलन का जनक कौन है? पुनर्वलन का जनक दोस्तों है, पुनर्वलन का जनक कौन है? मिस्टर क्लार्क हल है। जब आप बल चलाओगे, मतलब जब आप हल चलाओगे तो आप क्या लगाओगे? खेत में बल लगाओगे। हल तभी चलेगा जब आप बल लगाओगे, ठीक है ना। तो एक सिद्धांत आपका यहां से तैयार हुआ। अब बात करें सबलीकरण में, सबलीकरण में भी ध्यान से अगर देखोगे तो बल आ रहा है, बल, ये देखो बल आ रहा है, बली को आप हटा दो, बल आ रहा है। तो सबलीकरण का सिद्धांत, पुनर्वलन का सिद्धांत किसने दिया है? मिस्टर क्लार्क हल ने दिया है। यह आपको ट्रिक याद रखनी है। कोई बच्चा भूलेगा, नीचे बच्चा लिखे, कोई बच्चा भूलेगा, सभी बच्चे यहां पर लिखें कि क्या आप भूल जाएंगे? नहीं भूलेंगे। जहां पर बल आएगा वहां क्या लगा देना है? आंख बंद करके हल लगा देना। बल बोले तो हल। क्लियर हुआ? चलेंगे नेक्स्ट वन पर, क्वेश्चन नंबर एट, संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत किसने दिया? संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत किसने दिया है? जवाब दीजिएगा। चार से पांच सिद्धांत ऐसे मिलेंगे इस वीडियो में जो आपने अभी पढ़े नहीं है, लेकिन बहुत सारे बच्चों ने पढ़े भी हैं, ऐसी बात नहीं है। संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत दिया है मेरे भाई, उन्होंने ही दिया है जिन्होंने शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया है। किसने? शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया है। इसलिए जो राइट आंसर जाएगा वो किसके साथ जाएगा? पावलोव के साथ जाएगा। और पावलोव की बात करें तो पावलोव एक रशियन मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया है। और याद रखना है कि इन्होंने यस प्रकार का टाइप दिया है, इन्होंने स्टिमुलस को इंपॉर्टेंट माना है। फिलहाल ऑप्शन नंबर जाएगा ए के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन, सुल्तान चिंपैंजी पर कितनी बार प्रयोग हुए थे और किसने किए थे यह भी बताना है। और चिंपैंजी पर प्रयोग जो किया था उस सिद्धांत का नाम क्या था? तीन क्वेश्चन बनेंगे। पहला क्वेश्चन कि भैया ये बताओ कि किसने किया था, किसने किया था चिंपैंजी पर प्रयोग, ठीक है ना, किसने किया था? तो आप कहते हो भाई कोहलर ने किया था। किसने किया था? मिस्टर कोहलर ने किया था। यह बताओ कि ये कोहलर ने जो किया था उस सिद्धांत का नाम क्या था? तो वो था इनसाइट थ्योरी सिद्धांत, यानी अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, ठीक है ना। तीसरा क्वेश्चन अगर हम बात करें कि चिंपैंजी पर कितने प्रयोग हुए, तो चिंपैंजी पर भैया तीन प्रयोग हुए, यानी ऑप्शन नंबर जाएगा किसके साथ? तीन प्रयोग हुए, ए के साथ चला जाएगा। हम ए को लॉक करेंगे, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है टेंथ, यांत्रिका पर बल देने वाला सिद्धांत कौन सा सिद्धांत है? यांत्रिकता, यांत्रिकता पर बल देने वाला सिद्धांत कौन सा है? जवाब दीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? सक्रिय अनुबंधन, शास्त्रीय अनुबंधन, उद्दीपन अनुक्रिया, क्षेत्र सिद्धांत। बताइएगा, कोई बताएगा मुझे क्षेत्र सिद्धांत मनोविज्ञान में किसने दिया?
तो दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर यांत्रिकता पर बल देने वाला सिद्धांत, यांत्रिकता पर बल देने वाला सिद्धांत जो बच्चे बता रहे हैं यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा भाई? अभी तक नहीं आया आपका सिद्धांत, आपका अभी तक आंसर नहीं आया है। जवाब दीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया गाइस, क्या बात है। हाँ जी, तो यहाँ पर अगर हम बात करें इस क्वेश्चन में, तो पहले तो इस क्वेश्चन को कर लेते हैं, तो बी आंसर हो जाएगा। यांत्रिकता पर बल देने वाला आपका शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत हो जाएगा, जो मिस्टर पावलोव की बात करते हैं, और यस टाइप का स्टिमुलस को इंपॉर्टेंट दिया है। 1904 में नोबेल मिला है, यह भी आपको याद रखना है। लार ग्रंथि पर नोबेल मिला है। उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत दिया है मिस्टर थॉर्नडाइक ने दिया है, जिसको कहा गया यस आर सिद्धांत। जिसने यस और आर दोनों को इंपॉर्टेंट दिया है वो कौन है? मिस्टर थॉर्नडाइक। जिसने केवल यस को इंपॉर्टेंट दिया है स्टिमुलस को, वो कौन है? मिस्टर पावलोव। जिसने केवल आर को दिया है तो सक्रिय अनुबंधन क्या है? आप कहोगे सर बी एफ स्किनर की बात करोगे, तो फिलहाल ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ। Question number next, outline of psychology पुस्तक किसकी है? आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक किसकी है? जवाब दीजिएगा। बहुत बढ़िया, क्या बात है। तो दोस्तों अगर बात करें, हाँ, क्षेत्र सिद्धांत और बच्चों को बताना था यार, क्षेत्र सिद्धांत किसने दिया है? ये क्षेत्र सिद्धांत जो दिया है मिस्टर कुर्ट लेविन ने दिया है। क्या? कुर्ट लेविन ने दिया है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना, मिस्टर कुर्ट लेविन ने। नेक्स्ट वन की बात करें, question number next, outline psychology पुस्तक किसकी है? मैंने बार बार बताया कि एक आउटलाइन साइकोलॉजी पुस्तक है, जो व्यवहारवाद एक शब्द है वो आउटलाइन साइकोलॉजी पुस्तक में सबसे पहले डिस्क्राइब है। आउटलाइन साइकोलॉजी पुस्तक है विलियम मैकडूगल की। विलियम मैकडूगल जाने जाते हैं मूल प्रवृत्तियों के जनक कहे जाते हैं। कितनी मूल प्रवृत्तियां दी हैं? चौदह मूल प्रवृत्तियां दी हैं। साथ ही साथ इन्होंने संवेगात्मक विकास का भी जनक माना जाता है, संवेगात्मक जो है विकास का भी जनक माना जाता है, यह भी आपको याद रखना है। संज्ञानात्मक विकास के हैं आपके पियाजे, मैकडूगल हैं आपके संवेगात्मक विकास। तो ऑप्शन नंबर फिलहाल जाएगा किसके साथ? आउटलाइन साइकोलॉजी विलियम मैकडूगल के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर बारह, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन तो सब बच्चे को आना चाहिए। हाँ देखो, कुर्ट लेविन हुए, कोहलर हुए, ये सब जितने भी हैं हुए, बर्दिमर हुए, ये सभी संज्ञानवादी हैं, ठीक है ना। गेस्टाल्टवादी तो एक संप्रदाय है, ये सभी किसमें आएंगे? संज्ञानवादी में आएंगे। तो याद रखना है, पहला क्वेश्चन में आपको मैंने यही बताया था, पहले वाले क्वेश्चन में। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है विलियम वुंट को। अठारह सौ उन्यासी में इन्होंने एक प्रयोगशाला, पहली प्रयोगशाला विश्व में खोली गई है, डब्ल्यू यानी वर्ल्ड में खोली। और दोस्तों याद रखना है कहाँ खोली है, तो आपको याद रखना है जर्मनी के लिप्सिंग शहर में। कहाँ पर? जर्मनी के लिप्सिंग सिटी में खोली है, ये भी आपको याद रखना है। और दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा विलियम वुंट के साथ जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर तेरह, मनोविज्ञान अनुभव और व्यवहार का विज्ञान है, यह कथन किसका है? मनोविज्ञान अनुभव और व्यवहार का विज्ञान है, बड़ा ध्यान से लगाना इस क्वेश्चन को, तेरहवां, बहुत बढ़िया।
तो दोस्तों अगर बात करें इस क्वेश्चन की कि मनोविज्ञान अनुभव और व्यवहार का विज्ञान है, यह कथन किसका है, तो ये बच्चे ऑप्शन नंबर जो डी लगा रहे हैं, मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर जो डी लगा रहे हैं, तो मैं कह सकता हूं, आसानी से कह सकता हूं कि जो बच्चे ऑप्शन नंबर भैया डी लगा रहे हैं स्किनर के साथ, तो भैया सिंपल सी बात है, क्या हो जाएगा, सही होगा या नहीं होगा? तेरह नंबर लॉक कीजिएगा तो बिल्कुल सही होगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। जब कहा जाए कि अनुभव और व्यवहार का ही विज्ञान मनोविज्ञान है, स्किनर के साथ जाएगा, बात खत्म। और क्वेश्चन नंबर चौदह, मनोविज्ञान के प्रकार्यवाद संप्रदाय के जनक कौन है? बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, सिंपल सा है। जब मनोविज्ञान आप पढ़ते हो स्टार्टिंग से तो उसमें यह क्वेश्चन आपको पहले ही चैप्टर में मिल जाता है। मनोविज्ञान की आधारशिला जब आप पढ़ते हो स्टार्ट में, जब मनोविज्ञान आप विषय को पढ़ने की कोशिश करते हो, समझने की कोशिश करते हो, तो यह क्वेश्चन आपको पहले ही मिलता है। मनोविज्ञान के प्रकार्यवाद संप्रदाय के जनक कौन है? जो मनोविज्ञान के जनक कहलाएंगे वही इसके जनक हो जाएंगे। प्रकार्यवाद के जनक है विलियम जेम्स और मनोविज्ञान के जनक अरस्तु भी है। दोनों ऑप्शन एक में नहीं आएंगे, अलग-अलग आएंगे, ये आपको याद रखना है। फिलहाल अरस्तु ज्यादा इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, किताबों में जेम्स को माना जाता है। ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर पंद्रह, स्वभाव और प्रकृति से छोटे बच्चे को कैसे होते हैं? स्वभाव और प्रकृति से छोटे बच्चे कैसे होते हैं? डरपोक तथा संकोची होते हैं, निर्भीक तथा स्वतंत्र होते हैं, शांत तथा सक्रिय होते हैं, सक्रिय तथा जिज्ञासु होते हैं। जवाब दीजिएगा। आपको मिलते हैं पांच से दस सेकेंड। बहुत बढ़िया। दोस्तों अगर बात करें स्वभाव और प्रकृति से छोटे बच्चे, छोटे बच्चे कैसे होंगे यार? कोरी स्लेट होंगे ना। और छोटे बच्चे अगर कोरी स्लेट होंगे तो मेरे हिसाब से डरपोक और निर्भीक की बात नहीं होगी, संकोची की बात नहीं होगी। छोटा बच्चा अगर होगा तो वो जिज्ञासु होगा कि पापा ये कैसे हुआ, पापा ये कैसे हो सकता है, ये हुआ तो ये कैसे हुआ। तो यार जिज्ञासु होगा बच्चा, सक्रिय होगा। तो ऑप्शन नंबर मैं सबसे ज्यादा पॉजिटिव जो लगाऊंगा, मैं ऑप्शन नंबर पॉजिटिव में जाऊंगा, मेरे साथ डी ऑप्शन है तो मैं डी के साथ जाऊंगा। क्लियर हुआ? बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सोलह, ये क्वेश्चन सोलह सत्रह आपको हो सकता है मे बी सिंपल लगे। छात्र उस शिक्षक को पसंद करता है जो क्या? छात्र उस शिक्षक को पसंद करेगा जो उसके साथ खाना खाता है, उसकी समस्याएं सुनता है, नाराज नहीं होता है, चाय पीता है, समोसे खाता है। क्या मतलब आपका क्या सोचना है, जवाब दीजिएगा। छात्र उस शिक्षक को पसंद करता है जो समस्याएं सुनता है। बिल्कुल सिंपल सी बात है, समस्याएं सुनना इंपॉर्टेंट है भाई। ऑप्शन नंबर जाएगा एक के साथ, समस्याएं सुने और उनका निदान भी करे, सुनता ही नहीं रहे, नहीं तो बैठा बैठा सुनता रहे, बेटा सुनाते रहो सुनाते रहो, कोई दिक्कत नहीं। समस्याएं सुनने के बाद क्या करना है, एक लास्ट पॉइंट और याद रखना है कि उसका निदान भी करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर सत्रह, समाज की उन्नति का मूल क्या है? समाज की उन्नति का मूल क्या है? यह है आपका पेडागोजी क्वेश्चन। बाल बालिका शिक्षा एक समान हो, बालिका शिक्षा को कम महत्व मिले, बालिका शिक्षा अलग विद्यालय में हो, हो सकता है केवल महिला अध्यापक हो। जबरदस्त क्वेश्चन है।
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा। केबल, केबल की बात करें तो मैं कहता हूं निगेटिव आंसर जाता है। हमारे पास बचे तीन ऑप्शन। बालिका शिक्षा अलग हो, मैंने कहा हमेशा अलग शिक्षा देनी ही नहीं है, बच्चे अलगाव में नहीं पढ़ते हैं। याद रखना है कि बाल और बालिका शिक्षा एक समान हो। बाल का मतलब है बालक और बालिका आप जानते हो फीमेल एंड मेल। छोटे बच्चे यानी बच्चे और बच्चियों की शिक्षा समान होनी चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए, लैंगिक दृष्टि से भेदभाव नहीं होना चाहिए। क्लियर हुआ? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर जाएगा एक के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर 18, त्रियाम का सिद्धांत किसने दिया मनोविज्ञान में? त्रियाम का सिद्धांत किसने दिया? आप कहोगे सर ये कैसा क्वेश्चन, बिल्कुल पढ़ा हुआ है आपने, मैं आपको बताऊंगा। पहले क्वेश्चन को यहां पर लॉक कीजिएगा। पावलोव ने दिया है, स्किनर ने दिया है, क्लार्क ने दिया है, मिस्टर गिलफोर्ड ने दिया है। तो मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, सभी बच्चे लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि guruji world exam study में केवल मात्र होती है बात अध्यापक बनाने की। और नीचे आपको टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिलेगी, उस टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन जरूर हो जाए। आपको अगर अध्यापक बनना है तो दो ही काम करने हैं, अपने नोट्स बनाने हैं, उसकी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी। एक क्लिक में आप अगर चाहोगे तो एक दिन के अंदर पूरा सब्जेक्ट खत्म कर सकते हो दस-दस मिनट की वीडियोस में। और दूसरा काम, आपको सबसे पहले हजारों बहनें, हजारों भाई, जितने भी भाई हैं वो जुड़े हुए हैं, जुड़ी हुई हैं, सभी गृहिणियां जुड़ी हुई हैं, उस लिंक को क्लिक करके ज्वाइन करें, या तो आप सर्च करें, क्या सर्च करें गुरुजी एक space W O R L D, ठीक है ना, ये आपको ज्वाइन करना है टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है ना, जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। त्रियाम सिद्धांत किसने दिया है? मिस्टर गिलफोर्ड ने दिया है। त्रियाम सिद्धांत आपको मैं याद दिलवा देता हूं, त्रियाम को कहते हैं त्रिविमीय सिद्धांत। त्रिविमीय सिद्धांत का आप समझ में आया कि त्रिविमीय सिद्धांत एक बुद्धि का सिद्धांत है। त्रिविमीय बुद्धि का सिद्धांत या त्रियामी सिद्धांत वो दिया है मिस्टर गिलफोर्ड ने, जबकि त्रितत्व का सिद्धांत दिया है मिस्टर स्पीयरमैन ने। त्रितत्व अगर आएगा तो आप लगाएंगे स्पीयरमैन, द्वितत्व आएगा तो स्पीयरमैन, एक तत्व आएगा तो यहां पर विनय लगाएंगे, और बहुकारक या बहुखंड का सिद्धांत दिया है मिस्टर थॉर्नडाइक ने। फिलहाल गिलफोर्ड के साथ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19, सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करें रेड बटन को दबाकर, और आपने लाइक नहीं किया है, ये बहुत गंदी बात है ना, सिंपल सी बात है, तो यहां पर लाइक जरूर करें। अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत किसने दिया है? अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत किसने दिया है? जवाब दीजिएगा। तो अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत दोस्तों दिया है यहां पर पावलोव ने दिया है, क्या स्किनर ने, क्लार्क ने या फिर कोहलर ने? तो दोस्तों अगर बात करें सूक्ष्म सिद्धांत, ये क्वेश्चन आपका गलत हुआ है बहुत सारे बच्चों का, तो यहां पर जो बच्चे कोहलर दे रहे हैं वो बिल्कुल सही है, कोहलर ने ही दिया है। साथ ही साथ अंतर्दृष्टि का सिद्धांत कोहलर ने दिया है, सूक्ष्म का सिद्धांत भी कहा जाता है, इनसाइट थ्योरी भी कहा जाता है। ये आपके लिए आज नया क्वेश्चन रहा। क्वेश्चन नंबर 20, मनोविज्ञान में विकासात्मक सिद्धांत किसने दिया? पावलोव ने दिया है, स्किनर ने दिया है, पियाजे या फिर हल ने दिया है? जवाब दीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, क्या बात है।
तो दोस्तों इसी समय पर आपको रोजाना 11 से लेकर रात के 11 बजे तक क्लासेस मिलती हैं, जिसमें सुबह 11 बजे आपको मनोविज्ञान पूरा डिस्क्रिप्शन क्लास मिलता है और साथ में पूरा टेस्ट मिलता है। साथ ही साथ आज कुछ समस्याएं हैं दोस्तों और क्वेश्चन नंबर 20 आज हम करेंगे मात्र। और दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आप मनोविज्ञान में विकासात्मक सिद्धांत किसने दिया है, तो विकासात्मक सिद्धांत दिया है भैया ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा, पियाजे के साथ जाएगा। पियाजे के साथ विकासात्मक सिद्धांत को संज्ञानात्मक सिद्धांत कहते हैं, संज्ञानात्मक सिद्धांत को अवस्था का सिद्धांत कहते हैं। अवस्था की बात करें तो हम कहेंगे भाई अवस्था का बच्चा बड़ा होगा, जैसे जैसे उसका बड़ा होगा वैसे वैसे यहाँ पर क्या, जैसे जैसे उसके उसकी जो है यहाँ पर ग्रोथ होगी वैसे वैसे क्या होगा, वो बच्चा सीखेगा। और विकासात्मक सिद्धांत भी कहते हैं कि अवस्था के अनुसार बढ़ेगा तो बच्चे का विकास होगा। सिंपल सी बात समझने की कोशिश करें कि पियाजे आंसर जाएगा। पियाजे की बात करें, एक स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक हैं और दोस्तों यहां पर जाएगा चार अवस्थाओं के लिए ये जाने जाते हैं। क्लियर हुआ, मेरी बात समझ रहे ना? पियाजे की बात करें ऑप्शन नंबर थ्री के साथ चला जाएगा। बहुत बढ़िया गाइस, क्या बात है, जबरदस्त। सभी बच्चे थोड़ी ही देर में आपको एनवायरनमेंट की क्लास मिलेगी, जिसमें भी हम आपको बहुत सिंपल वे में शॉर्ट वीडियो में हमको समझाने की कोशिश करेंगे। वंदे मातरम। आप सभी 11 बजे दोपहर 2 बजे की क्लास यहाँ पर आज कोशिश करेंगे लाने के लिए, ठीक है ना। पर डे नहीं होगी तो अल्टरनेट में करेंगे। रात के 8 बजे परमानेंट है, रात के 10 बजे परमानेंट है। सारी क्लासेस आपको सुबह 11 से लेकर रात के 11 बजे तक क्लासेस मिलती हैं। सभी बच्चे लाइक के अलावा सब्सक्राइब जरूर करें। वंदे मातरम।